हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? तो आज की क्लास जो है बहुत इंपॉर्टेंट, और हम क्या पढ़ने वाले हैं सर? हम पढ़ने वाले हैं share capital, share and share capital basically. तो सर आज की क्लास इंपॉर्टेंट क्यों कह रहे हो सर आप? क्योंकि जो यूनिट नंबर हमारा थ्री है, यूनिट नंबर थ्री का पार्ट है बेसिकली ये, और यूनिट नंबर थ्री में अकेला एक यही चैप्टर है। इसका मतलब ये चैप्टर हमारा ट्वेंटी मार्क्स का एग्जाम में आएगा ही आएगा। और आसान इसलिए है ये चैप्टर क्योंकि ये चैप्टर आपने पूरा कॉर्पोरेट अकाउंट में पढ़ा हुआ है प्रैक्टिकल के फॉर्मेट में। कैसे सर? जैसे इस चैप्टर में क्या-क्या हमें समझना है कि सर इस चैप्टर में समझना है हमें शेयर क्या होता है सर, इस चैप्टर में समझना है हमें सिक्योरिटी प्रीमियम क्या होता है, इस चैप्टर में समझना है हमें डिस्काउंट क्या होता है, इस चैप्टर में समझना है हमें प्रेफरेंस share capital क्या होता है, इस चैप्टर में समझना है हमें ईसॉप क्या होता है, इस चैप्टर में हमें समझना है ईसॉप के साथ साथ देखा जाए तो और क्या समझना है, और क्या क्या डीमैट अकाउंट क्या होता है, इस चैप्टर में समझना है ट्रांसफर ऑफ शेयर क्या होता है, इस चैप्टर के अंदर हमें समझना है इसके साथ साथ स्वेट इक्विटी क्या होता है, इस चैप्टर में समझना है बायबैक क्या होता है, इस चैप्टर में समझना है, मैंने गिनती पता नहीं कैसे लिख रहा हूं मैं, छह सात एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ होगा भाई, नौ दस, बोनस क्या होता है, और, और भी कुछ चीजें मैं भी छूट गई हो। तो देखो ये सारी चीजें तो हमने प-, पढ़ी रखी है, तो मुझे ज्यादा मेहनत नहीं करनी, आपको हिंट और इसके अंदर के कुछ प्रोविजंस आपको याद रखने होंगे। बीस नंबर का चैप्टर है, तो सबसे आसान तरीका है इस चैप्टर में बच्चों को पास होना लॉ के अंदर। और लॉ तो मैं बोल रहा हूं कि भाई बहुत आराम से कर सकते हो, बशर्ते आप वीडियो देखो और देखने के बाद फिर याद भी करना होगा। अगर आप वीडियो देख के सिर्फ करके आओगे तो नहीं हो पाओगे, देखने के बाद आपको पढ़ना होगा, वेदर स्टूडेंट हिंदी हो इंग्लिश हो, मैं तो बोल तो हिंदी में ही रहा हूँ, ठीक है। चलिए सर, चलिए आ जाइए सर। सबसे पहले शेयर्स, हम क्या देखते हैं कि शेयर्स कितने प्रकार के हैं, यानी सर हमारे शेयर्स जो है वो कितने टाइप के हमारे शेयर्स होते हैं। तो बेसिकली शेयर्स दो ही टाइप के होते हैं, एक होता है हमारा इक्विटी शेयर और एक होता है हमारा प्रेफरेंस शेयर। आपने देखा होगा एक इक्विटी शेयर और एक प्रेफरेंस शेयर। इक्विटी में दो टाइप है, एक आपका विदाउट वोटिंग राइट और एक with differential voting right. Sorry without मैंने बोल दिया, विद वोटिंग राइट एक होता है डिफरेंशियल वोटिंग राइट। चलिए सर इसको समझते हैं क्या विद वोटिंग राइट और डिफरेंशियल वोटिंग राइट है क्या। मान लेते हैं कि ये कंपनी है, ठीक है, ये क्या है हमारा कंपनी है, और आप इस कंपनी के क्या हो सर, शेयर होल्डर हो, शेयर होल्डर हो।
और एक नहीं अनेकों शेयर होल्डर होंगे ना कंपनी में। तो ये लो भाई साहब, देखो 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 कितने सारे शेयर होल्डर, ये सभी शेयर होल्डर हैं। और कंपनी ने बुलाई है एक मीटिंग, एक बुलाई है मीटिंग। और मीटिंग चैप्टर इसलिए मैंने थोड़ा सा पहले करा दिया। जब कंपनी ने मीटिंग बुलाया है तो आप मुझे बताइए वेरी सिंपल कि अगर कंपनी ने मीटिंग बुलाया है तो आप सभी शेयर होल्डर को, आप बताओ ना, आप सभी शेयर होल्डर को क्या इस मीटिंग में पार्टिसिपेट करने का अधिकार है या नहीं है? सर बिल्कुल अधिकार है, और इस अधिकार को कोई छीन नहीं सकता आपसे। आप सभी को इस मीटिंग के अंदर पार्टिसिपेट करने का फुल्ली अधिकार है, फुल्ली अधिकार है, फुल्ली अधिकार है, फुल्ली अधिकार है। ओके सर, तो जो अधिकार है किस चीज का है? नंबर वन, वोट करने का अधिकार। जब आप इस मीटिंग में वोट करोगे, सभी ने वोट किया, मान लिया जाए मैं अपने कंपनी का नेम चेंज करना चाहता हूं, या फिर मैं नॉर्मल सा बिजनेस ले लेता हूं, ऑर्डिनरी बिजनेस, मैं चाह रहा हूं कि मैं डायरेक्टर को अपॉइंट करना, डायरेक्टर को मैं क्या करना चाह रहा हूं सर? अपॉइंट करना चाह रहा हूं। मुझे इक्यावन परसेंट, कितने हैं? एक दो तीन चार पांच छह सात आठ है। आठ में से मुझे इक्यावन परसेंट, आधे से ज्यादा लोगों का कंसर्न चाहिए, यस या नो। देखना, मुझे डायरेक्टर अपॉइंट करना है सर, अपॉइंट करना है, मुझे डायरेक्टर अपॉइंट करना है। अब आप सभी मान लेते हैं इसने यस यस कर दो कर दो कर दो कर दो, इसने कहा नो नो नो, तो देखा जाए तो हमारे ज्यादातर पांच परसेंट ने यस बोला, तो इसका मतलब इन पांचों ने और इन तीनों ने नो बोला, तो वोट सभी ने दिए हैं। इसको कहा जाता है वोट करना। इन पांचों ने और इन तीनों ने दिया तो इनको कहा जाता है वोट करना। वोट सभी ने दिया और इस वोट की वजह से हमारा ये रेजोल्यूशन पास हो गया और डायरेक्टर हमारा कंपनी के अंदर अपॉइंट हो जाएगा। कौन सा रेजोल्यूशन पास हुआ? Ordinary resolution. तो इसे बोला जाता है वोटिंग, इक्विटी शेयर। इनके पास इक्विटी शेयर तो है, लेकिन कौन से वाला है? विद वोटिंग वाला है। कौन से वाला है? विद वोटिंग वाला। इसके साथ साथ देखा जाए एक है differential voting right. Differential voting right का मतलब होता है कि कुछ शेयर होल्डर को विशेष अधिकार दे दिया जाता है। मान लेते हैं इसके पास अकेले पावर है कि ये ना, ये ना नो वोट कर सकता है, इसके पास अकेले पावर है, इतने वोटिंग में इतने पावर है कि इसको नो वोट।
मतलब एक शेयर्स होल्डर को उस शेयर्स के बदले जितने उसके पास शेयर है उससे ज्यादा पावर मिल सकती है या उससे कम, तो उसको बोलते हैं डिफरेंशियल वोटिंग राइट। अब मान लो इसके पास अकेले नो पावर है, मैंने बोला कि एक चार्टेड अकाउंटेंट को हम अपॉइंट कर रहे हैं, इसको अपॉइंट किया जाए, सबने बोला no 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 no, तो भैया सात लोगों ने नो बोल दिया। अब अकेला कौन रह गया सर? ये। अब इसने बोल दिया यस, तो ऐसे देखा जाए तो हमारा रेजोल्यूशन तो पास ही नहीं हुआ फेवर में, लेकिन इसके पास नो वोटिंग पावर है, तो आधे से ज्यादा तो इसी के पास पावर है, इसने कर दिया तो यस, वोट करते ही हमारा रेजोल्यूशन पास हो गया। तो इसके पास एक स्पेशल पावर है, इसलिए बोला गया डिफरेंशियल, कम भी हो सकता है और ज्यादा भी। जनरली ना मालिक बड़े, ऑनर प्रमोटर बड़े चालाक होते हैं, इस टाइप के शेयर ना खुद को इशू कर लेते हैं ताकि उनके पास पावर बना रहे। तो ये चीजें हैं एक डिफरेंशियल वोटिंग राइट। तो क्या देखा हमने, हमारे शेयर्स कितने हैं, इक्विटी शेयर में दो तरीके के हैं, विद वोटिंग राइट और विद डिफरेंशियल वोटिंग राइट। इसे डीवीआर भी कहते हैं, डीवीआर भी कहा जाता है, डिफरेंशियल वोटिंग राइट। और ये मैंने इतना ज्यादा देखा कि ये शेयर मार्केट में भी लिस्ट हो जाता है। आप देखोगे टाटा मोटर, जाके सर्च करना टाटा मोटर और टाटा मोटर डीवीआर के नाम से, वो भी मिल जाएगा। दोनों शेयर चलते हैं मार्केट के अंदर। सर प्रेफरेंस शेयर और इसमें फर्क क्या होता है? फर्क सिर्फ मात्र डिविडेंड का है। इसका डिविडेंड एक फिक्स परसेंटेज से होता है, दस परसेंट प्रेफरेंस share capital, और इसका डिविडेंड कुछ फिक्स नहीं होता, फिक्स कुछ भी नहीं होता। इसको पहले मिलेगा और इसको बाद में मिलेगा, बस यही फर्क है प्रेफरेंस शेयर और इक्विटी शेयर में। चलिए आगे बढ़ते हैं सर। आगे बढ़ते हैं के साथ साथ प्रेफरेंस शेयर क्या है इसको देख लेते हैं। इक्विटी तो आपको मैंने बता दिया, अब देख लेते हैं प्रेफरेंस शेयर होता क्या है, एक्चुअल में क्या कहानी है सर प्रेफरेंस शेयर का। प्रेफरेंस शेयर कितने टाइप के होते हैं ये भी हम देख लेंगे और फटाफट इसको समझते जाएंगे। सबसे पहले है क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर, इसको समझेंगे हम sir. What is the cumulative preference share? Cumulative preference share समझिए sir. Number one, cumulative, cumulative preference share, बस यही लिख देते हैं, ठीक है। क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर समझिए होता क्या है। मैंने इसमें पूरी थ्योरी नहीं लिखा, बाकी आप थ्योरी पढ़ेंगे समझ में आ जाएगा। मान लेते हैं दो हज़ार दस में कंपनी का प्रॉफिट दस हज़ार है और दो हज़ार ग्यारह में कंपनी का लॉस पाँच हज़ार है और दो हज़ार बारह में कंपनी का लॉस दस हज़ार है, ब्रैकेट कर देते हैं ना लॉस को, और दो हज़ार तेरह के अंदर कंपनी का लॉस या फिर प्रॉफिट मान लेते हैं बीस हज़ार है और कंपनी का प्रेफरेंस शेयर रेट 10% है। 10% के हिसाब से देखा जाए तो कंपनी को हजार रुपए का डिविडेंड मिलना था, ठीक है, याद रखिएगा। कंपनी को सब कितने का डिविडेंड मिलना था? कंपनी को हजार रुपए का डिविडेंड, कंपनी हजार रुपए का डिविडेंड देती। तो पहले साल 2010 में प्रॉफिट है तो इसने हजार रुपए का डिविडेंड दे दिया। किसको दे दिया सर? हमारे प्रेफरेंस शेयर होल्डर को। 2010 में हमारे प्रेफरेंस शेयर होल्डर को डिविडेंड दे दिया। अब 11 में और 12 में ऐसे आगे आगे साल, 11 के अंदर कंपनी के पास प्रॉफिट नहीं है तो हजार रुपए का डिविडेंड नहीं दे पाई। 13 के अंदर कंपनी के पास प्रॉफिट नहीं है तो हजार रुपए का डिविडेंड नहीं दे पाई। 14 के अंदर कंपनी के पास प्रॉफिट है तो कंपनी हजार का डिविडेंड दे देगी, कंपनी हजार का डिविडेंड दे देगी। समझ में आ रहा है? लेकिन अब मुद्दा ये उठता है सर 2 साल का जो डिविडेंड नहीं मिला वो क्या होगा? जो 2 साल का ये डिविडेंड नहीं मिला उसका क्या होगा? अगर आपका शेयर क्यूमुलेटिव है तो इस साल में आपको पुराने 2000 भी मिल जाएंगे। अगर आपका प्रेफरेंस शेयर नॉन क्यूमुलेटिव है तो आपको इस साल का डिविडेंड नहीं मिलेगा। भूल जाओ कि आपके पास डिविडेंड है भी। तो समझ में आया? दो शेयर का मैंने डिस्कस कर लिया, क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर और non cumulative preference share. Cumulative preference share कौन से होंगे? जो प्रेफरेंस शेयर के डिविडेंड अगर बीच में कभी नहीं मिला है तो उसको इकट्ठा जोड़ करके दे दिया जाएगा। नॉन क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर कौन सा है? जो डिविडेंड उसको नहीं मिला है कभी बीच में लॉस होने की रीजन से, तो इन फ्यूचर में उसको वो डिविडेंड भी नहीं मिलेगा। इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो देखिए आपको होपफुली समझ में आ गया कि क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर क्या है और नॉन क्यूमुलेटिव। ये मैं समझाता जा रहा हूं, थ्योरी आप पढ़िएगा इसको क्योंकि ये सिंपल सा है। इसके बाद है participation preference share, non participation preference share. होता क्या है इसका भी एग्जांपल देखिए। पार्टिसिपेशन, मान लीजिए ये आप प्रेफरेंस शेयर होल्डर हो, ठीक है, और 2000 अब 22 ले लेते हैं, कुछ बच्चे सोचेंगे सर पुरानी वीडियो बनाते हैं, 23 और 2024, 2025, ठीक है। इसमें कंपनी, इसको हजार रुपए का डिविडेंड मिलना है, ठीक है, हजार का। इसके अंदर कंपनी ने क्या करा, इसके अंदर कंपनी ने क्या करा, इसको हजार रुपए पेड किए क्योंकि प्रॉफिट था। इसमें कंपनी ने पेमेंट नहीं किया, इसमें कंपनी ने पेमेंट नहीं किया और इसमें भी, इसमें भी कंपनी ने पेमेंट नहीं किया। तो एक तरीके से कंपनी ने प्रेफरेंस शेयर होल्डर को डिविडेंड पेमेंट ही नहीं किया 3 सालों में। क्यों? क्योंकि कंपनी का लॉस चल रहा था। इस वजह से जब हमारा मीटिंग होता है ना, जनरल मीटिंग, मीटिंग जब करते हैं तो मीटिंग में जो राइट्स है जाने का वो सिर्फ और सिर्फ इक्विटी शेयर होल्डर का होता है। मीटिंग में प्रेफरेंस शेयर होल्डर का कोई काम नहीं है, सिर्फ किसका होगा? इक्विटी शेयर होल्डर का होता है। लेकिन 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 क्योंकि इसे लगातार दो सालों तक डिविडेंड जब प्रेफरेंस शेयर को नहीं दिया जाता तो ऐसा माना जाता है कि ये भी तो एक तरीके से इक्विटी वाला ही हो गया ना, क्योंकि इक्विटी वाले को भी डिविडेंड नहीं मिल रहा और प्रेफरेंस को भी नहीं मिल रहा, तो ये भी इक्विटी वाला ही हो गया। अब भाई साहब ये जो है ये चुप नहीं बैठेगा, इसे मीटिंग में जाना है और मीटिंग में आना है, और ये भी मीटिंग का पार्ट बन जाएगा। किस मीटिंग का सर? प्रेफरेंस शेयर होल्डर का। इसका मतलब देखो इसने मीटिंग में क्या कर लिया, पार्टिसिपेट कर लिया। तो जब कभी भी प्रेफरेंस शेयर होल्डर का डिविडेंड होल्ड कर दिया जाता है दो साल या उससे ज्यादा टाइम के लिए, तो ऐसे प्रेफरेंस शेयर को हम पार्टिसिपेट प्रेफरेंस शेयर बोल देते हैं, ठीक है ना। अगर मान लेते हैं, अब देखिए, अब उसको अगर मान लो डिविडेंड मिलता गया मिलता गया मिलता गया, कभी फेल ही नहीं हुआ या एक साल फेल हो गए, कितने साल फेल हो गए? एक साल, तो क्या इसके पास अधिकार है कि इस मीटिंग में आके वोट कर पाए, कुछ भी कर पाए? तो जवाब नो, इसके पास कोई अधिकार नहीं है। तो ऐसे प्रेफरेंस शेयर को क्या बोलेंगे? नॉन पार्टिसिपेशन प्रेफरेंस शेयर। समझ में आई बात आपको? पार्टिसिपेशन प्रेफरेंस शेयर कौन सा होता है? वो प्रेफरेंस शेयर जिसको वोटिंग राइट्स आ जाता है और मीटिंग अटेंड करने के लिए वो आ सकता है। कब होगा ऐसा? जब उसे दो साल से ज्यादा या दो साल का डिविडेंड ना दिया गया हो लगातार। इसके बाद अब नॉन पार्टिसिपेशन, जिस प्रेफरेंस शेयर को कोई अधिकार ही नहीं है कि उसके अंदर जाके वोटिंग वगैरह करे, तो इसको बोलेंगे नॉन पार्टिसिपेशन प्रेफरेंस शेयर, ठीक है। चलिए चार पॉइंट खत्म हो गया फटाफट से, है ना इजी। एक है कन्वर्टेबल प्रेफरेंस शेयर, एक है नॉन कन्वर्टेबल प्रेफरेंस शेयर। चलिए इसको भी देख लेते हैं। चलिए आइए, कन्वर्टेबल और नॉन कन्वर्टेबल बहुत सिंपल है सर। आपने एक हजार प्रेफरेंस share capital लिए, ठीक है, आपके पास है ये, आप अपने आप को सोचो आपने लिए एक हजार, एक हजार प्रेफरेंस शेयर लेने के बाद आपको ठीक बीस साल, ट्वेंटी ईयर के बाद आपके मुझे प्रेफरेंस शेयर रिडीम करने हैं, प्रेफरेंस शेयर रिडीम करने हैं, यानी पैसा मुझे लौटाना है, पैसा लौटाना है, ठीक है, आपके पैसे लौटाने हैं। किसको लौटाने हैं सर? आपके पैसे मुझे लौटाने हैं। अब कंपनी जो है आपके पैसे लौटाना चाह रही है, लेकिन कंपनी ने आपको दे दिया ऑप्शन कि भैया तू पैसा मत ले, पैसे के बदले एक काम कर, तू इक्विटी share capital ले ले, या फिर तेरे को मैं नए प्रेफरेंस शेयर दे देता हूँ, न्यू preference share capital दे देता हूँ, या तुझे मैं डिबेंचर दे देता हूँ, मैं तुझे डिबेंचर दे देता हूँ, लेकिन तू मुझसे पैसे के अलावा ये सब ले सकता है। तो ऐसे सिचुएशन में बोला गया कि भाई जो तुम्हारा प्रेफरेंस शेयर है, कभी ना कभी आपने किस क्या कर लिया, उसको कन्वर्ट कर लिया, किसमें, इक्विटी में या फिर नए प्रेफरेंस शेयर में या फिर डिबेंचर में। तो ऐसा प्रेफरेंस शेयर जिसको कन्वर्ट करना है, ये आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में लिखा हुआ है पहले से, तो ऐसे डिबेंचर को कौन सा प्रेफरेंस शेयर बोलेंगे, कन्वर्टेबल प्रेफरेंस शेयर। कौन सा प्रेफरेंस शेयर होगा हमारा सर, ये कन्वर्टेबल प्रेफरेंस शेयर। और ऐसा प्रेफरेंस शेयर जिसको कन्वर्ट करना अलाउड ही नहीं है, सिर्फ पैसा ही देना होगा, नॉन कन्वर्टेबल प्रेफरेंस शेयर। एक होता है हमारा रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर, एक होता है non redeemable preference share. Normally इसको यहीं पे डिस्कस कर लेते हैं। रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर का मतलब है कि कंपनी को जब पैसा मिले, जैसे आपको मैंने प्रेफरेंस शेयर इशू किया और मेरे पास कोई एक्स्ट्रा पैसा आ जाए और मैं बोलूं भैया तुम्हारे शेयर्स को मैं रिडीम कर रहा हूं और रिडीम करवा लो आप, जब मेरा मन करेगा तो मैं रिडीम करने के लिए तैयार हो जाऊंगा, तो इसे बोला जाएगा रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर। और एक होता है नॉन रिडीमेबल यानी इररिडीमेबल। तो लॉ ने तो मना ही कर दिया, अब इररिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर होगा नहीं, लेकिन हाँ 20 साल का टेन्योर दिया हुआ है कि आपका 20 साल के बाद मैं रिडीम, ऐसा नहीं हो सकता कि आप मुझे पैसे दो और मैं आपको प्रेफरेंस शेयर दूं और 25 साल बाद आपके पैसे लौटाऊंगा, नहीं, लॉ कहता है सर आपको 20 साल में ही पैसे रिडीम करना होगा। तो टेक्निकली देखा जाए तो इररिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर रहा नहीं, लेकिन यहां 20 साल वाला आप डिस्कस करोगे। किसी पे भी थ्योरी आ सकता है, आपको ये चीजें समझा दिया है। और ये चैप्टर क्योंकि अकाउंट से कनेक्टेड है कहीं ना कहीं ज्यादा से ज्यादा, तो आपके अकाउंट्स में भी इससे थ्योरी पूछे जाएंगे और ये थ्योरी आप लर्न करेंगे। 10 ईयर मैंने बता रखा है, बुक है, बुक ले लीजिए 10 ईयर, बाकी मैं नोट्स भी प्रोवाइड कर दूंगा। चलिए सर आगे चलते हैं, और क्या पढ़ना है, इक्विटी और ऑर्डिनरी। पहले हम इक्विटी को, भैया इक्विटी को पढ़ने की जरूरत ही नहीं है मेरे हिसाब से, आप सभी को पता है इतने अच्छे से इक्विटी शेयर क्या होता है, इक्विटी शेयर या ऑर्डिनरी इक्विटी शेयर क्या होता है। डिफरेंशियल वाला अलग हो जाता है ना, कहता है equity share with the reference any company limited by share are which are not preferential. ओहो क्या डेफिनेशन लिखा, इक्विटी शेयर वो इक्विटी शेयर है जो प्रेफरेंस शेयर नहीं है। अच्छा ठीक है sir, they do not carry any preference right, उसके पास प्रेफरेंस डिविडेंड लेने का कोई राइट नहीं है। For the purpose of dividend के लिए, repayment of capital, repayment of capital भी सबसे लास्ट में मिलेगा। They rank after preference share, वो प्रेफरेंस शेयर के बाद उसके पास अधिकार आएगा। They have right participate in decision making in the company, यानी मीटिंग में वो जा सकता है। They are entitled voting right है उसके पास। They are receive dividend out of profit declare in the annual general meeting, भैया उसको डिविडेंड कब मिलेगा, एनुअल जनरल मीटिंग में मिलेगा।
Only after preference share having been paid their fixed dividend. और प्रेफरेंस शेयर के डिविडेंड देने के बाद इक्विटी वाले तुम्हें डिविडेंड मिलेगा, इसलिए तुम्हारे पास पावर भी ज्यादा है, तुमने सेक्रीफाइस ज्यादा किया है। चलिए सर, अब आता है equity share with differential voting right. Differential voting right मैंने आपको समझाया अभी क्या होता है डिफरेंशियल वोटिंग राइट। आ जाइए सर डिफरेंशियल वोटिंग राइट पढ़ लेते हैं। कहता है these shares are known as share with differential voting right, जिसे डीवीआर बोल देते हैं, रिलेटिंग टू वोटिंग पावर। ये सीधा वोटिंग पावर से रिलेटेड है। आइदर मोर वोटिंग पावर और लेस, या तो आपके पास एक शेयर है तो आपके पास ज्यादा वोटिंग पावर होगा या कम होगा। Some shall carry voting right, कुछ व्यक्ति वोटिंग राइट कैरी करके चलते हैं, अदर मे नॉट, कुछ के पास होगा कुछ के पास नहीं भी होगा। The share with the lesser voting right can be carry higher voting right, जिसके पास कम भी हो सकता है और कैन बी हायर हो सकता है, रेट वाइज वाइस वर्सा। मतलब वही बात है कि भैया जैसे मैंने एग्जांपल में तो आपको अच्छे से बता दिया, होपफुली समझ में आया होगा। तो आपको जब समझ में आता जाए तो आप उसको नोट करके और हैंड टू हैंड पढ़िए टॉपिक वाइज। पढ़ने का आसान तरीका, मैंने काफी बच्चों से बात की तो बोल रहे सर आप वीडियो डाल दो, वीडियो डालने से हेल्प होता है। जिस चैप्टर को हमें समझने में दो तीन घंटे लग जाते हैं, आपकी वीडियो से आधे घंटे में हम समझ लेते हैं, फिर याद करने में बड़ी आसानी रह जाती है। तो इसी तरीके से आप भी अप्रोच फॉलो कर लो जिसको जैसा लगता है भैया। अब देखिए क्या कहता है अगला, इसके कुछ प्रोविजंस हैं कि भैया हर company differential voting right issue कर सकती है और कर भी सकती है, तो क्या-क्या शर्तें हैं वो देख लेते हैं। क्या कहता है, company can issue equity share with differential right subject to following condition. कुछ कंडीशन है, आप इशू शो कर सकते हो लेकिन कुछ कंडीशन है। क्या कंडीशन है भाई साहब वो देख लेते हैं। सर कंडीशन क्या कहता है, द आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन यानी एओ, जिसमें रूल लिखे जाते हैं, company authorise the issue shares, यानी आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में यह बात लिखी हो कि कंपनी कभी फ्यूचर में डिफरेंशियल वोटिंग राइट इशू कर सकती है, ताकि पुराने वाले शेयर होल्डर ऐसा ना बोले हमें पहले पता नहीं था, है ना। A company allowed to issue equity share with differential voting right not extent of 74% of the total post issue paid up capital. जो पोस्ट इशू का मतलब है इशू के जो बाद, जैसे ऑथराइज कैपिटल मान लो मेरा 10 लाख है, उसमें से मैंने 6 लाख इशू कर रखे हैं लोगों को, बचे 4 लाख, तो उस 4 लाख का 74% से ज्यादा हम कर ही नहीं सकते। यहाँ पे सिर्फ 74% शेयर ही इशू कर सकते हैं। कहता है approval of share holder obtain by passing ordinary resolution. अब देखो यहाँ पे ओ आर रेजोल्यूशन पास किया गया है, The general meeting, general meeting बुलाइए और शेयर होल्डर से डिस्कस करिए, ओआर पास करवा दीजिए, हो जाएगा। A listed public company is required pass a resolution through postal ballot और लिस्टेड कंपनी पोस्टल बैलेट। इसलिए मैंने पहले ये सारे वर्ड इसमें आ रहे हैं, इसलिए मैंने पहले एनुअल जनरल मीटिंग कराया, जिससे आपको थोड़ा बहुत समझ में आ जाए। पोस्टल बैलेट मुझे बताने की जरूरत ही नहीं है कि क्या होता है, वहां पे बहुत डिस्कस किया हुआ है। The company has not default, अब कंपनी कोई भी एनुअल अकाउंट, आज एनुअल रिटर्न फाइल करने में कोई भी डिफॉल्ट ना हुआ हो, कब? तीन साल में। आपको डीवीआर इशू करना है, कोई बात नहीं, करिए आप। आपने कभी भी इनकम टैक्स के, आ, वैसे एनुअल रिटर्न फाइल एमसीए की साइड पे होता है कि आपने एनुअल रिटर्न जो कंपनी की सारी डिटेल है वो देने में कभी भी फेल नहीं हुए पिछले तीन सालों में, तभी आप डीवीआर इशू कर सकते हैं। ठीक है, तो ये था हमारा राइट। कंपनी कैन इशू, अब क्या कहता है अगला point, the company did not fall repay its deposit interest. Company ने कभी इंटरेस्ट का भी डिपॉजिट में फेल ना किया हो, यानी बैंक वालों का इंटरेस्ट टाइम पे दिया हो। शायद ये मेरे हिसाब से अगर कम विजुअल है तो इसको बड़ा करा जाए। चलिए मैं पढ़ता जा रहा हूं, बाकी नोट्स मिल जाएगा आपको, थोड़ा बहुत मैं देख लेता हूं विजुअल है या नहीं है। सर विजुअल तो है, ओके। तो क्या कह रहा है सर, एक सबसे पहले कंपनी 74% रिमेनिंग पेड अप का नहीं कर सकती, और उसके साथ आपका क्या था, कंपनी कभी एनुअल रिटर्न में डिफॉल्ट नहीं होना चाहिए था, और फर्स्ट पॉइंट क्या था, कंपनी का आर्टिकल परमिट करना चाहिए। इसके बाद कहता है कंपनी जो है इंटरेस्ट का डिपॉजिट जो है, इंटरेस्ट का डिपॉजिट वो डिफॉल्ट नहीं होना चाहिए। Redemption of debenture due to pay और डिविडेंड, या तो रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर पे या फिर डिविडेंड देने में। The company has not default in repayment interest of term loan, वही बात आगे, दोनों इंटरेस्ट के अलग अलग पॉइंट बना दिए यहाँ पे। The company not have default amount investor education protection fund, जो आपको हर कंपनी के ऊपर लाइबिलिटी होता है कि भैया एक आप फंड बनाइए, इन्वेस्टमेंट एजुकेशन प्रोटेक्शन फंड, इसके अंदर आपको रेगुलरली पेमेंट करना है, इसमें डिफॉल्ट नहीं होना चाहिए सेंट्रल गवर्नमेंट के। ये होता क्या है, आपने कई बार टीवी में सेबी की एड देखी होगी, सेबी एड कर रहा है कि भाई ऐसे ऐसे करो आपके पैसे सेफ रहेंगे, तो वो इन्वेस्टमेंट को एजुकेट करने के लिए फंड बना रखा है गवर्नमेंट ने। The company has not Convicted and offence SEBI act, SEBI act के हिसाब से कोई ऑफेंस नहीं किया, जैसे कि उसने अपने ही शेयर को मैनिपुलेट ना किया हो, या फिर उसने कोई ऐसा फ्रॉड ना कर दिया, अपने शेयर्स के प्राइस को बहुत ज्यादा बढ़ा दिया हो, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। The company has not default in meeting investor grievance, मतलब इन्वेस्टर के साथ जब मीटिंग हुआ उसमें मैंने बुलाया आपको और कंपनी आई नहीं, ऐसा भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। बहुत सारे पॉइंट है बोल दिए, कोई भी छह सात पॉइंट याद कर लीजिएगा। Company not default payment due of respect of statutory payment, मतलब ये टैक्स होता है, स्टैचुरी पेमेंट मतलब टैक्स हो गया, आरओसी की फीस हो गई, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का म्युनिसिपल टैक्स हो गया, इन सबको देने में कभी फेल ना हुआ हो। Shall not convert existing equity share voting right to equity share, हमारे पास जो अभी शेयर है उसको डिफरेंशियल वोटिंग राइट में कन्वर्ट नहीं किया सकता, फ्रेश इशू होता है। तो देखो 10-11 पॉइंट हमारे यहाँ पे हो जाते हैं, ठीक है ना। ये शायद हमारा दोबारा लग गया, ठीक है, 10-11 पॉइंट हो जाते हैं, इसको डिलीट मार देते हैं, चलिए ओके, ठीक है, 10-11 पॉइंट हो सकते हैं। फिर से एक बार चलिए मेरे साथ बोलिए, कंपनी का आपको डिफरेंशियल वोटिंग राइट इशू करना है, कर सकते हो। कंपनी का एओए परमिट करना चाहिए, 74% से ऊपर नहीं हो सकता। आपने एनुअल रिटर्न में डिफॉल्ट ना किया हो, आपने डिबेंचर का इंटरेस्ट देने में डिफॉल्ट ना किया हो, आपने लोन को देने में डिफॉल्ट नहीं किया हो, आपने सरकार का टैक्स देने में डिफॉल्ट ना किया हो, आपने साथ के साथ कोई ऑफेंस वगैरह ना किया हो, साथ के साथ डिफरेंस आपका हैज बीन कन्विक्टेड आप ना हो सेबी एक्ट के अकॉर्डिंग। तो ये सारे के सारे पॉइंट्स हैं जो कि आपको लिख लेने हैं और इसको अपनी साधारण लैंग्वेज में पेपर में लिख के आइए। बस थोड़ी सी ध्यान रखिएगा, जो बच्चे हिंदी में दे रहे हैं प्रॉपर मीनिंग निकलना चाहिए और जो बच्चे इंग्लिश में दे रहे हैं प्रॉपर रटने की कोई जरूरत नहीं है। मैं बार बार बोलूंगा, मार्क्स मिलते हैं क्योंकि एक बहुत बड़ा मिथ्य है। मैंने, मैं सिंपल सी बात करता हूं, एग्जाम्पल मैं लेना चाहूंगा। चार्टेड अकाउंटेंट का एग्जाम था और उसको एक मैंने पेपर को एनालिसिस किया था, लॉ के पेपर को। मैं भी पहले बड़ा डरा रहता था यार, लॉ के पेपर में सेक्शन लिखना है, ये लिखना है, वो लिखना है। मैंने कंपेयर किया, बच्चे का पेपर देखा मैंने, क्योंकि वहां पे यूट्यूब पे जाते हैं तो वहां पे मिल जाते हैं कुछ पेपर जो कि चेक करते हैं, वो मंगवा सकते हैं। तो मैंने उसका देखा भाई क्वेश्चन, और मैं सोचा था इसमें ये सेक्शन लिखना चाहिए, ये लिखना चाहिए, लेकिन उसने बच्चे ने बिल्कुल साधारण तरीके से लिखा और उसको फुल मार्क्स मिले हुए थे। तो देखो सीए के पेपर में जब ये प्रोविजन, वो मैंने देखा हुआ है, आप भी जाके चेक कर सकते हो, यूट्यूब के ऊपर कभी सर्च मारो, गूगल पे सर्च मारो कि Specimen copy of law chartered accountant intermediate आपको मिल जाएगा। एक बार पेपर पढ़ के देखना लॉ का, इतना साधारण होता है। वो सिर्फ एक डराने वाली बात है, दिमाग में फिट करने वाली। लॉ का मतलब है कि आपको उसके प्रोविजंस अच्छे से याद होना चाहिए। सेक्शन याद है तो लिख दीजिए, बहुत अच्छी बात है, नहीं याद है तो मत लिखिए, गलत सेक्शन से फिर आपके इंपैक्ट गलत पड़ जाएगा, ठीक है ना। चलिए सर, अब statutory provision for allotment of shares है सर, ये तो बहुत आसान है। शेयर्स को अलॉटमेंट करने के लिए क्या-क्या करना चाहिए, क्या प्रोसेस है, इतने सारे share capital के चैप्टर की देखो, बस धीरे-धीरे मैं पढ़ता जाता हूँ। रजिस्ट्रेशन प्रोस्पेक्टस करना होगा, प्रोस्पेक्टस चैप्टर पढ़ लिया है ना, यानी बिना प्रोस्पेक्टस के रजिस्ट्रेशन के तो कर नहीं सकते। वो बात अलग है कि एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर या फिर प्राइवेट प्लेसमेंट में जरूरत नहीं पड़ती, ठीक है ना। मिनिमम सब्सक्रिप्शन होना चाहिए, इसमें मोटी-मोटी बातें हैं। मिनिमम सब्सक्रिप्शन कितने परसेंट होना चाहिए, 90%। अगर आपका शेयर 90% तक नहीं बिका तो आपको अपने शेयर अलॉटमेंट को कैंसिल करना पड़ेगा और उनके सभी के पैसे वापस करने पड़ेंगे, एज पर सेबी गाइडलाइंस के हिसाब से है। The following आप इसको पढ़ लीजिएगा, बस रजिस्ट्रेशन का प्रोस्पेक्टस होना चाहिए, ये चीजें मैं हेडिंग पढ़ता जा रहा हूं। एप्लीकेशन का मनी आपका कम से कम एटलीस्ट 5% होना चाहिए। सर इसका मतलब मैं समझा देता हूं, जैसे मेरा 10 रुपए का शेयर है, 10 रुपए का शेयर इकट्ठा तो नहीं मंगाएंगे ना, हम तोड़ तोड़ के मंगाएंगे ना, तो तोड़ तोड़ के मंगाएंगे। जैसे मैं बोल देता हूं कि 2 रुपए, 3 रुपए और 5 रुपए, तो ये 2 रुपए पता है कितने परसेंट है 10 रुपए का, 20% है। ऐसे ही बोला जो एप्लीकेशन का पैसा है ना वो कम से कम 5% होना ही चाहिए, यानी 0.5, 50 पैसे तो होना ही चाहिए अगर इसका 5% निकाले। अगर आपने बोला सर 0.2 यानी 20 पैसे मैं एक एप्लीकेशन पे मंगवाऊंगा, बाकी बाद में मंगवाऊंगा, तो लॉ मना करती है कम से कम आपको कितने परसेंट होना चाहिए, 5% nominal value of share must receive by cash of the company. However the as per SEBI guidelines, SEBI कहता है भैया आपको 5 नहीं कितना लिखना चाहिए, 25% नॉमिनल वैल्यू। कंपनी लॉ और सेबी बहुत सारे बातों पे कॉन्ट्राडिक्ट करते हैं, और कंपनी लॉ और सेबी दोनों को आप छोड़कर बिल्कुल नहीं चल सकते, क्योंकि आपको इन्वेस्टर आपके पास आएंगे तो आपको सेबी की बात माननी पड़ेगी, और आपको अपने कंपनी को लिमिटेड करवाना है तो आपको कंपनी लॉ। तो मैं सजेस्ट करूंगा कि जब कभी भी फ्यूचर में ऐसी आपके पास दुविधा है तो आप 25% रखिएगा। वैसे भी अब लमसम ही इशू होता है, 25% वगैरह तो ना के बराबर है, ये हो गया, ठीक है। Application must not be less than 25% of nominal value in case of mutual, uh, mutual bank of India versus, इसके अंदर आया था केस था कि इसके अंदर बोला गया था भैया 25%। It was the clarify that company can not make allotment without receiving application money, मतलब एप्लीकेशन का पैसा मिला नहीं तो आप शेयर कैसे दे सकते हो, यहाँ पे केस में आया था। It has been the held number of cases that through any means remittance may use but all remittance must be declare actual cash receive. तो वही सारी बातें बोली गई है कि आपको बस 5 और 25 का ध्यान रखना है।
Money kept in schedule bank, और जो भी पैसा आपका मिलेगा ना, मान लेते हैं कि रिलायंस लिमिटेड का एक बैंक अकाउंट है, लेकिन रिलायंस लिमिटेड ने अगर शेयर इशू करा तो एक नया बैंक अकाउंट खोलना है और जो पैसा है उसी सेपरेट शेड्यूल बैंक अकाउंट में। शेड्यूल बैंक अकाउंट का मतलब होता है जो आरबीआई से अप्रूव्ड है उसे शेड्यूल बैंक अकाउंट बोलते हैं। तो शेड्यूल बैंक अकाउंट के अंदर रखना है अलग से सेपरेटली, ठीक है। इसके बाद आ जाते हैं सर, और क्या कहते हैं, रिटर्न ऑफ एप्लीकेशन मनी। अगर आपको एप्लीकेशन मनी रिटर्न करना पड़ गया, जैसे मिनिमम सब्सक्रिप्शन 90% नहीं हुआ और उस केस में आपको एप्लीकेशन का पैसा वापस करना पड़ गया, तो आप वहां पे इंटरेस्ट रेट 15% पर एनम के हिसाब से अगर आपको पहले सबसे पहले कब रिटर्न कर देना है सर, 15 दिन के अंदर वापस कर देने हैं। लेकिन अगर आप 15 दिन के अंदर उनके पैसे रिटर्न करने में फेल होते हैं तो स्टार्टिंग से आपको 15% ब्याज दे के फिर उनके पैसे रिटर्न करना है, ठीक है ना, पेनल्टी लगाया जाएगा। अगर आप ऐसा नहीं करते हो तो उस केस में हजार रुपए ईच डे का आपको पेनल्टी लगेगा during the default continue 1 lakh whichever is less, और 1 लाख रुपए तक आपके ऊपर फाइन लगाया जा सकता है। इसको आप पढ़ लीजिएगा। The stated the minimum subscription has been the subscribe, जब नहीं होता, some payable application not receive with a thirty days, 30 दिन में, from the date of issue prospectus the amount receive from the applicant shall be return within a period of 15 days. तो वही सारी बातें बताई गई है। ये मार्कर दिख नहीं रहा, रेड वाला ले लेते हैं, ठीक है। तो ओवरऑल क्या है भैया, आपको सब्सक्रिप्शन के पैसे 15 दिन के अंदर अंदर रिटर्न कर देने, नहीं करोगे तो 15% ब्याज है। और 15% ब्याज कौन सा है, ये आपका सिंपल इंटरेस्ट है, ये सिंपल इंटरेस्ट है, ठीक है ना। यहाँ मैंने यहाँ मेंशन नहीं है बट ये सिंपल इंटरेस्ट होता है, पेनल्टी। चलिए सर आगे आते हैं share capital पे। के कहता है कि आगे share capital में ये कहता है हमारे statutory provision as per the schedule 2013 the following disclosure should be made. क्या क्या करना पड़ेगा बैलेंस शीट में, क्या क्या होता है बैलेंस शीट में, बड़ा सिंपल है sir. Authorise capital, issued capital, subscribe capital, paid up capital. यानी बैलेंस शीट बनाया है ना फाइनल अकाउंट में, तो जो शेयर होल्डर वाला नोट्स है उसमें क्या क्या दिखाना होगा, आपके कितने ऑथराइज कैपिटल है, आपने कितने इशू किए हैं, उसमें से कितने सब्सक्राइब हुए हैं और कितने पेड अप। तो ये लो, ये भी बताने की बात है इसको, ये तो सारा आपको पता ही है कि किस तरीके से करते हैं। अगर नहीं पता तो मैं सिंपल बोल देता हूं, ऑथराइज कैपिटल वो कैपिटल होता है जिस शेयर से कंपनी ने अपने आप को रजिस्ट्रेशन करवाया है, मेमोरेंडम का आपका फिफ्थ क्लॉज। इसके बाद देखा जाए शेयर इशू, उसमें से कितने शेयर आपने इशू किए हैं उसे बोला जाएगा इशूड शेयर, उसमें से पब्लिक ने कितने लिए हैं उसको बोला जाता है सब्सक्राइब के शेयर, और उसमें से कितने पेड अप है, 10 के शेयर के बदले आपने 8 मांगा है, 9 मांगा है, कितना पेड अप है उसे बोला जाता है पेड अप कैपिटल।